बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स एंड फैमिली। आज हम बड़ी ही मज़ेदार किस्म की halwa poori बनाने वाले हैं, बहुत ही quick सी। और यहाँ पे मेरी असिस्टेंट यानी मेरी बेटी मेरे साथ हैं, वो बनाएंगी। तो यहाँ पे मैंने जो है वो एक कप मैदा ले लिया है, जिसमें वन फोर्थ टी स्पून जो है मैंने डाला है बेकिंग पाउडर, आधा टीस्पून के करीब नमक डाला है। और यहाँ पे डाल रहे हैं जी योगर्ट यानी दही दो टेबल स्पून के करीब। और ये मैंने मशीन की मदद से इसको थोड़ा सा मिक्स कर लिया है, आप हाथ से भी आटा गूंद सकते हैं। और साथ ही साथ मैं इसमें थोड़ा थोड़ा सा करके पानी डाल रही हूँ। पानी की क्वांटिटी बताना जो है वो थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा, डिपेंड करता है कि मैदा किस क्वालिटी का है, लेकिन तकरीबन आधा कप या इससे थोड़ा कम पानी इसमें डल जाएगा। तो ये बिल्कुल रेडी है, इसको हम साइड पे कर देते हैं। अभी चलते हैं जी हलवे की तरफ। तो मेरी बेटी का बहुत शौक़ था कि वो प्रिपेयर करे, तो मैंने उसको बस थोड़ा सा बनाने दिया क्योंकि it's very dangerous, इसलिए हम बच्चों को बिल्कुल आग के करीब नहीं आने देंगे। तो इसके बाद सिर्फ उसने सूजी डाली है और उसको मैंने साइड पर भेज दिया है। तो एक कप सूजी है और एक कप ही ऑयल है और इसको मैं भून रही हूँ। इतना भूनूंगी कि इसकी अच्छी सी खुशबू आने लगे और इसके बाद मैं इसमें एक कप चीनी डाल दूँगी। यहाँ पे आप देखेंगे कि इसकी क्वांटिटी को याद रखना बहुत ही आसान है, यानी एक ही कप मैंने लिया है, ग्राम्स में मैं आपको नहीं बताऊंगी क्योंकि वो डिफरेंट हो जाएगा। एक कप ले लीजिए, उसी में आप ऑयल मेजर कीजिए, उसी में सूजी और उसी में चीनी और उसी से पानी मेजर करना है। तो यहाँ पे मैंने चार कप इसमें पानी डाला है जो कि बॉइल्ड वाटर था, मैंने केटल में बॉईल करके और फिर इसमें डाला है। इससे ये होगा कि हलवे का जो कच्चापन है वो नहीं रहेगा, ठीक है। तो सूजी जो है वो अच्छी सी भुन चुकी थी, उसकी खुशबू आ रही थी, तो तब मैंने उसमें पानी डाला है। और अब मैं इसमें एक टीस्पून इलायची का पाउडर डाल रही हूँ, वो भी मैंने डाल दिया है। और यहाँ पे मैं मिल्क पाउडर डाल रही हूँ इसमें चार टेबलस्पून के करीब। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है मिल्क पाउडर से, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा मिल्क पाउडर डाल के हलवा बना के, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अच्छा, यहाँ पे चूँकि हमारा हलवा थोड़ा फीका फीका लग रहा है तो मैंने इसमें थोड़ा सा कलर डाल दिया है। आपको रेड येलो जैसा भी कलर पसंद हो आप इसमें डाल सकते हैं। ये थोड़ा सा ट्रेडिशनल सा कलर है जैसे कि हलवाइयों के पास होता है, इसमें रेड एंड येलो दोनों कलर वो थोड़े थोड़े से डालते हैं, तो ये ऐसा सा रंग आएगा <laughs> ऑरेंज सा। तो ये मैंने प्रिपेयर कर लिया है और इसको जो है मैं एक प्लेट में निकाल रही हूँ। हमारा इजी पीजी सा क्विक सा हलवा बिल्कुल रेडी है। तो चलते हैं अपने चनों की तरफ। चनों के लिए मैंने तीन टेबलस्पून ऑयल डाल लिया है एक कढ़ाई में और उसके अंदर मैंने एक टेबलस्पून जिंजर गार्लिक यानी लहसुन अदरक का पेस्ट डाल दिया है और उसको इतना इतना भूनूंगी सिर्फ एक मिनट के लिए कि हल्की सी खुशबू आने लगे। और यहाँ पे ग्रीन चिलीज़ चार ली हैं, थोड़ी से मैंने जो है वो चिक पीस यानी चने लिए हैं, एक टमाटर है और एक ही प्याज है। इन सब का मैंने पेस्ट बना लिया है जैसा कि आप देख रहे हैं ब्लेंडर में डाल के। तो ये मैं साइड पर रख दूँगी। अभी कुछ मसाले हैं जिसमें कि धनिया पाउडर है जी एक टीस्पून, इसके बाद सौंफ है वन टीस्पून, ब्लैक सीड्स हैं हाफ हाफ टी स्पून, चाट मसाला है एक टीस्पून, और उसके बाद जी हमने रेड चिली पाउडर ले लिया था एक टीस्पून और वन फोर्थ मैंने हल्दी ली थी। ये सारी चीज़ें मैंने डाल के इसमें जो है वो भुना भुना है तकरीबन दो मिनट के लिए, क्योंकि मसाले हैं इनको आप थोड़ा भून लें तो वो बेहतर रहता है। तो इनको मैं इस तरह से भून रही हूँ। उसके बाद मैंने इसमें डाल दिया है जी वो पेस्ट जो हमने शुरू में रेडी किया था वो भी मैंने इसमें डाल दिया है। तो ये अब डाल के इसके बाद इसको इस, इसी तरह से मिक्स कर लीजिए। अच्छा, ब्लैक सीड्स यानी कलौंजी वो सेहत के लिए बहुत ही अच्छी है और जैसा कि आजकल ये वायरस का रोला शोला मचा हुआ है तो आ, कलौंजी आप ज़्यादा से ज़्यादा खाइए क्योंकि ये आपकी बॉडी को ज़्यादा से ज़्यादा इम्यूनिटी प्रोवाइड करती है। तो इसलिए मैं तो अपने हर खाने में हांडी में कलौंजी का इस्तेमाल ज़रूर करती हूँ। तो इसको मैंने इसी तरह से तकरीबन पाँच मिनट भुना है। इसके बाद मैंने इसमें उबले हुए चने डाल दिए हैं एक वन के जी के करीब। अच्छा, यहाँ पे ये जो चने हैं ये पानी ऑब्वियसली टिन्स में आते हैं और वो मैंने पानी के समेत डाल दिए हैं जो उसके साथ पानी होता है। अगर आप चने उबाल रहे हैं तो जिस पानी में आपने चने उबाले हैं उस समेत आप इसमें जो है वो चने डालिएगा। तो अभी इसको मैं जो है वो पकने के लिए रहने देती हूँ। नमक मैंने लिया है एक टेबल स्पून, गरम मसाला है आधा टीस्पून और यहाँ पे है जी हमारे पास मेथी जो कि एक टेबल स्पून मैंने ली है। ये सारी चीज़ें भी मैंने इसमें डाल दी हैं। अभी बस इसको हल्की सी आंच पे आप पकने के लिए रख दीजिए, इससे इसका बड़ा अच्छा सा टेस्ट डेवलप हो जाएगा, बड़ा ट्रेडिशनल सा टेस्ट, जो जैसा कि halwa poori जब हम बाहर से लेके खाते हैं वैसे आता है। तो दस मिनट के लिए मैंने इसको ढक के पकाया है और ये देखिए बड़े ही शानदार किस्म के चने रेडी हुए हैं। इसके अंदर मैंने डाल दिया है जी फ्रेश धनिया, ऊपर से गार्निश कर दिया है एंड that's it, हमारे चने भी बिल्कुल रेडी हैं। इतनी आसान सी रेसिपी है, I mean halwa puri बनाना अब कोई मसला ही नहीं है। तो ये चने बिल्कुल रेडी हैं, इसको भी साइड पे करते हैं और चलते हैं अपनी पूरियों की तरफ। तो पूरियों का आटा चूँकि हमने पहले से बना के रखा हुआ था इसलिए वो इतनी देर में बिल्कुल रेडी है। आप उसको ईज़िली उसकी पूरियाँ बना के और आप जो है वो इजीली फ्राई कर सकते हैं। ये जो है वो आटा इतना सॉफ्ट होगा कि इजीली जो है वो बेला जाएगा, आपको ज़्यादा मेहनत मशक्क़त करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इस तरह से मैंने जो है वो पेड़े बना लिए हैं। अब पूरियाँ जो है वो मैं इस तरह से बेल लूँगी, जिस भी साइज़ की ऑब्वियसली आपको पसंद हो तो उस तरह से आप बेल लीजिए।
और इसका एक और जो मैं आपको यहाँ पे टिप देना चाह रही थी पूरियों की, वो ये कि जैसे कि हमने इसमें थोड़ा सा बेकिंग पाउडर डाला है और दही डाला है, उससे ये इतनी सॉफ्ट पूरियाँ बनेंगी कि अगर आप अगले दिन भी खाएंगे ना तो ये इसी तरह सॉफ्ट ही होंगी। तो यहाँ पे ऑयल जी हमने थोड़ा ज़्यादा गर्म रखा हुआ था, इतना भी गर्म ना हो कि पूरी डालते ही वो ब्राउन हो जाए। तो मैंने थोड़ा तेज़ गर्म ऑयल में जो है वो पूरी डाली है और ये देखिए इस तरह से ऊपर से थोड़ा थोड़ा दबा के पूरी बनाई है तो ये फूल गई है और ये बिल्कुल हमारी हलवा पूरी जो है ये रेडी है। देखिए कितने मज़े की लग रही है, जितने मज़े की ये लग रही है उससे ज़्यादा मज़े की ये खाने में है। तो ये आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही आसान सी क्विक सी रेसिपी है। आजकल सर्दी है, हलवा पूरी नाश्ते में बनाएं, बहुत ही मज़ा आएगा और सब ही घर वाले बहुत एंजॉय करेंगे, ट्रस्ट मी। तो आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिए और अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ इसको थम्स अप दे दीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा। इससे आपको मेरी अच्छी सी मज़ेदार किस्म की रेसिपीज़ मिलती रहेंगी। और मुझे दीजिए इजाज़त, इंशाल्लाह नेक्स्ट रेसिपी के साथ मिलूंगी। तब तक अल्लाह हाफिज़।